दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। आज हम बात करेंगे Aurobindo pharma. Aurobindo pharma जो कि आठ सौ इक्यासी के आसपास चल रहा है, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। मार्केट कैप 51,000 के आसपास का है, डिविडेंड यील्ड पॉइंट थ्री फोर की है और फेस वैल्यू वन की है, डिविडेंड परसेंटेज जो है थ्री हंड्रेड परसेंट का है। अगर आप देखें, अगर इसका पीयर से हम कंपैरिजन करें तो आप देखेंगे फिफ्थ नंबर के कंपनी है ये, Sun Pharma, Divi's lab, doctor Reddy lab, Cipla and then Aurobindo pharma. Fifty one thousand का मार्केट कैप है, फिफ्थ नंबर की फार्मा कंपनी है। और आप देखेंगे कि जो इसका टारगेट प्राइस दिए गए हैं वो टारगेट प्राइस जो दिए गए हैं <clears throat> ग्यारह सौ के दिए गए हैं शेर खान की तरफ से। तो Aurobindo pharma जो इकतीस मार्च का जो आप देख सकते हैं ये टारगेट प्राइस दिए गए हैं ग्यारह सौ के। अब हम चार्ट के ऊपर देखें तो किस टाइप का ये चार्ट नजर आता है, आप देख सकते हैं इस टाइप का ये चार्ट जो है नजर आएगा आपको। ये जो चार्ट है आप देख सकते हैं दो हज़ार अठारह के आसपास से हमने लगा रखा है इसे, और एक चैनल के अंदर अब ये चलता हुआ नजर आ रहा है, जो चैनल इसने ब्रेकआउट किया था दो हज़ार उन्नीस में और नीचे गया था कोविड टाइम पर ये ऑलमोस्ट तीन सौ के लेवल तक। अब अगेन इस चैनल के अंदर ये आ गया है। आप देखेंगे पहले जो एक ऊपर के लेवल पे एक रजिस्टेंस था, अगेन उस रजिस्टेंस के आसपास से ये रिजेक्ट होता हुआ नजर आया। तो सपोर्ट जो इसने लिया आप देख सकते हैं नीचे के लेवल पे सेम लाइन के ऊपर ये सपोर्ट लिया है, जो पहले भी इसी लाइन के ऊपर ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आया था। ऊपर जो रजिस्टेंस है, रजिस्टेंस लाइन भी आप क्लियरली देख सकते हैं, नीचे ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो आप देख सकते हैं एक बार सपोर्ट लिया है, दो बार सपोर्ट लिया, अगेन ऊपर के लेवल तक गया रजिस्टेंस लाइन तक, फिर ये नीचे आया और एग्जैक्टली उसी लाइन के ऊपर सपोर्ट लिया है और अगेन ये जो है आपको ऊपर के लेवल तक जाता हुआ नजर आएगा। वन थाउजेंड को ये टच कर सकता है और वन थाउजेंड को अगर ये टच करता है, ये लीनियर लाइन में टच नहीं करेगा, बट स्लो एंड स्टडी ये इस लाइन को टच कर सकता है। तो आठ सौ अस्सी के आसपास का लेवल है। कोई भी डिप इसके अंदर मिलता है इस लाइन के आसपास, जो लोअर ट्रेंड लाइन है, जो सपोर्ट लाइन है, उसके आसपास आपको मिलता है, तो बिल्कुल बाय ऑन डिप इसे करना चाहिए, क्योंकि ये ऊपर के लेवल को अगेन टच करता हुआ नजर आएगा, जो कि हज़ार का लेवल है। तो अगर आप अभी भी इसे लेते हैं तो दस बारह परसेंट के आसपास का रिटर्न कुछ ही टाइम में ये आपको दे सकता है। बट अगर बाय ऑन डिप करते हैं और आठ सौ के आसपास शेयर अगेन आपको मिलता है तो वहां से आपको बीस पच्चीस परसेंट के आसपास का रिटर्न इजीली निकाल के दे सकता है। अगर ये इस लाइन को इस बार ब्रेक करता है, जैसे आप देख सकते हैं पहले भी इस लाइन को इसने ब्रेक नहीं कर पाया था ऊपर की लाइन को, अगर इस बार इस लाइन को ब्रेक करता है तो जो टारगेट्स जो शेर खान ने मैंने आपको दिखाए ग्यारह सौ के आसपास के टारगेट्स हैं, उससे भी ऊपर जाता हुआ ये शेयर जो है नजर आएगा। फिफ्थ नंबर की कंपनी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग्स हैं। अगर रिजल्ट्स के ऊपर भी हम बात करें तो रिजल्ट्स आपको इस टाइप के इसके दिखाई देंगे। जो फाइनेंशियल्स हैं आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार बीस के जो रिजल्ट्स आए थे अट्ठावन सौ पचानवे करोड़ से जो सेल्स थी बढ़ते हुए तिरसठ सौ चौंसठ की थी, और नेट प्रॉफिट्स जो पिछले क्वार्टर में दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में थे सात सौ पाँच करोड़ से इंक्रीज होकर उनतीस सौ साठ करोड़ के हैं। अगर पिछले क्वार्टर के रिजल्ट से भी आप कंपेरिजन करेंगे तो आप देखेंगे आठ सौ छब्बीस करोड़ के जो प्रॉफिट्स थे वो उनतीस सौ साठ करोड़ के हुए हैं। तो अब जो आने वाले टाइम में ये जो रिजल्ट्स अनाउंस करेंगे तो आप देख सकते हैं पिछली बार इन्होंने जो तीन जून को रिजल्ट्स अनाउंस किए थे इस क्वार्टर के, तो अगेन जो है जो रिजल्ट्स आएंगे अच्छे आते हुए नजर आ सकते हैं और ये शेयर ऊपर जाता हुआ नजर आएगा। लोअर साइड का रिस्क इसके अंदर कम है, बाय ऑन डिप की पॉलिसी के साथ इसे आप ले सकते हैं और एक ट्रेंड लाइन जो सपोर्ट इसका बनता है तो रिस्क रिवार्ड रेशियो इसके अंदर अच्छा बनता हुआ नजर आता है और इस बार अगर ऊपर की लाइन को रजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो अच्छे टारगेट्स ऊपर के दिखा सकता है। Thank you, धन्यवाद।